मार्केट में बड़े सारे ऐसे सप्लिमेंट्स हैं जो ये प्रॉमिस करते हैं कि वो हमारी इम्मुनिटी को स्ट्रॉंग बनाते हैं पर इम्मुनिटी स्ट्रॉंग बनाना इतना वीजी नहीं है जितना कि ये सप्लिमेंट्स हमें प्रॉमिस करते हैं तो आज की वीडियो में हम देखेंगे के कौन से तरीकों से नेचुरली हम अपनी इम्म्यूनिटी को स्ट्रॉंग बना सकते हैं तो हलो, वेलकम बैग तो माई चैनल, आम गौरभ और बिना किसी वेट के आज का वीडियो शुरू करते हैं बड़ी सारी चीजों के साथ साथ, हेल्दी डाइट लेना आपकी स्ट्रॉंग इम्म्यूनिटी के लिए बहुत जरूरी है मतलब आपको अपने डाइट में बड़ी सारी ग्रीन वेजेटेबल्स, फ्रूट्स, होल ग्रेन्स, लीन प्रोटीन और हेल्दी फैट्स एड़ करने पड़ेंगे इम्म्यूनिटी स्ट्रॉंग रखने के लिए आपको रेगुलर्ली एक्सरसाइज करनी चाहिए एक्सरसाइज करने से सिर्फ मसल्स ही नी बनते, आप इंटर्नली और एक्स्टर्नली भी फिट रहते हो तो जब आपकी ओवरॉल हेल्थ अच्छी रहेगी, तो बाइडिफॉर्ट आपकी इम्म्यूनिटी भी स्ट्रॉंग बनेगी पानी का रोल आपकी बाडी में सबसे ज़ादा है, अगर हम हाइडरेट नी रहेंगे, तो हमारी बाडी फंक्शन ही नी कर पाईगी हर चीज के साथ साथ हमारे इम्यून सिस्टम को भी पानी बहुत सुपोर्ट करता है अगर आपको यह exercise नहीं भी करते हो, तो भी पसीने की वज़े से आपकी बाडी से बहुत सारा पानी निकल जाता है इम्यून सिस्टम को सुपोर्ट करने के लिए ज़रूरी है कि आप दिन में कम से कम 3-4 लिटर पानी ज़रूर दियो प्रॉपर नीन लेना बहुत ही ज़रूरी है, हमारी बॉड़ी में इंफेक्शन से लणने वाले मॉलिक्यूल्स मोस्ली तब बनते हैं जब हम सो रहे होते हैं स्टडीज में भी प्रूफ हो चुका है कि जो लोग प्रॉपर नीन नहीं लेते वो जल्दी बिमार हो जाते हैं तो अगर आपको अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रॉंग रखना है तो नीन की तरफ भी पूरा ध्यान दो तो सिर्फ सप्लिमेट्स पर रिलाई करने से कुछ नियोंगा क्योंकि इम्यूनिटी चर्व करनेवाले सप्लिम्यंट्स आपकी कितनी हैं किसी को नहीं पता